Hello children, welcome to Magnet Brains. I am your teacher Shilpi Tiwari और आज शुरू करेंगे general knowledge का new topic hiding spiders. So children, what you can see? Yes, it is a spider. हर जगह मिल जाता है, कहीं आप किसी दीवार के कोने में देखो, किसी भी वॉल्स पे देखो, कहीं ना कहीं आपको स्पाइडर दिख जाएगा। और किसके साथ? अपने जाल के साथ। लेकिन कभी आपने सोचा है कि ये जाल क्यों बनाता है, क्यों घुस के रहता है? सो चिल्ड्रन, वो सारी बातें आज करेंगे डिस्कस, क्योंकि आज है बारी जानने की किस एनिमल की, स्पाइडर के बारे में। ओके, स्पाइडरमैन मूवी सबने देखी होगी, देखी है कि नहीं देखी है, है ना? उसमें कैसे जो हीरो होता है यहाँ से वहां लांग फांग के चला जाता है, क्योंकि उसके पास होती है वेब की ताकत, राइट? सो चिल्ड्रन, आज हम यही सब बातें जानेंगे कि स्पाइडर के पास ऐसी क्या कैरेक्टरिस्टिक होती है कि वो वॉल के कॉर्नर में टंगा रहता है और वहां से गिरता भी नहीं है। आप टंग सकते हो क्या? पॉसिबल ही नहीं है, लेकिन स्पाइडर के पास में है ये क्वालिटी। तो वो सब आज डिस्कस करेंगे और जानेंगे इस हाइडिंग स्पाइडर के बारे में। Okay, so let's start the class children, let's begin. दिख रहा है आपको स्पाइडर, क्रीपी सा आईज दिख रही है और उसके पैर दिख रहे हैं। यस, सारे घरों में आपको दिखता ही होगा कभी ना कभी। और कैसे मम्मा कहती हैं जाले हटाओ स्पाइडर भगाओ। क्यों? क्योंकि spiders को जाले बनाने में टाइम नहीं लगता, ओवरनाइट वो अपना पूरा घर तैयार कर सकता है। यस, ऐसी क्वालिटी है स्पाइडर के पास में। Okay, look up, look down, look all around. क्या है? Look up, look down, look all around. ठीक है, ऊपर देखो, नीचे देखो, चारों तरफ देखो, क्या दिख रहा है? Do you see an animal with eight legs and fangs? क्या तुम्हें कोई जानवर दिख रहा है जिसके पास हैं एक नहीं, दो नहीं, आठ आठ पैर और फैंग्स? तो चिल्ड्रन, कौन से एनिमल के बारे में बातें हो रही हैं? एनिमल है स्पाइडर। ऊपर देखो, नीचे देखो, चारों तरफ देखो, क्या कोई एनिमल ऐसा दिख रहा है जिसके पास है एट लेग्स और उसके फैंग्स? तो एक बात तो क्लियर हो गई कि उसके पास है eight legs. How many legs do spider have? Eight legs children. और क्या है उसके पास? Fangs. Okay, so fangs. So children, ये है animal spider. Do you see all of its eyes? क्या तुम्हें उसकी सारी आईज दिख रही हैं? जैसे हमें यहाँ पे इसकी आईज दिख रही है, क्या तुम्हें तुम्हारे मकड़ी की आंखें दिख रही हैं? नहीं दिख रही होंगी क्योंकि वो तो बहुत ऊंचा टंगा हुआ है, है ना? तो यहाँ पे क्वेश्चन है, do you see all of its eyes? क्या तुम्हें उसकी सारी आईज दिख रही हैं? It is a spider. तो क्या है वो? This animal is known as spider. A spider is a predator. Spider क्या होता है? प्रिडेटर होता है, मतलब अपने शिकार का शिकार खुद करता है, वो प्रिडेटर होता है। Okay, so this is spider and the spiders in your home, they are predators.
It hunts other animals, क्योंकि ये दूसरे जानवरों का करते हैं शिकार। अब सोचो आप, स्पाइडर होता है कितना साइज में छोटा, लेकिन दूसरे जानवरों का बड़े ही आसानी तरीके से कर लेता है शिकार। It hunts animals and that is why it is a predator children. जो लोग दूसरे जानवर का शिकार कर लेते हैं उन्हें हम कहते हैं predator. It mainly eats insects and other spiders. क्या खाता है स्पाइडर? सो चिल्ड्रन ध्यान देना, स्पाइडर खाता है कीड़े मकोड़े माने के इंसेक्ट्स, और कभी-कभी दूसरे स्पाइडर भी, मतलब अपने दोस्तों को भी खा सकता है। ये है दम स्पाइडर में। Okay, so spider mainly eats insects और other spiders too. Some spiders hunt, others wait for prey. कुछ स्पाइडर खुद जाके हंट कर लेते हैं, आ तू मेरे जाल में, तेरा, तेरा मैं शिकार करता हूँ। और कुछ चिल्ड्रन अपने शिकार को जाल में फंसने का वेट करते हैं, तू आ मैं यहाँ छुपा खड़ा हूँ। यस चिल्ड्रन, ये है खासियत spiders की। Some spiders hunt and some wait for their prey, माने अपने शिकार का वो बेसब्री से वेट करते हैं, कोई तो होगा जो फंसेगा, कोई तो होगा जो फंसेगा। Okay, so this is the whole thing about spiders children. है कितना छोटा सा जीव, लेकिन देखो कारनामे हैं कितने बड़े बड़े। आठ पैर और फैंग्स के साथ उसके पास हैं आंखें, और कर लेता है अपना शिकार खुद, और अगर नहीं करने का मन हो तो करता है वेट कि कोई ना कोई तो फंसेगा उसके इस जाल में। Okay, so this is about the spider children. Understood that it hunts other animals and that is why it is a predator. Okay, predator आपको ध्यान रखना है कि जो एनिमल दूसरे एनिमल्स का शिकार कर लेते हैं उन्हें हम कहते हैं predator. Okay, so let's go and see what is next. Alright, this spider weaves a web shaped like a wheel, insects get stuck in it. Okay, क्या करता है ये स्पाइडर? वीव कर लेता है। वीव मतलब बुनना, ठीक है। तो ये स्पाइडर बुन लेता है क्या? अपना जाल। किस शेप का? व्हील के शेप का। ओके, चक्री के शेप का ये जाल अपना बुन लेता है, जिसपे आपका जो इंसेक्ट है वो आके फंस जाता है। ओके, वो आके फंस जाता है। तो ये है इसकी खासियत कि वो अपना वेब, वो अपना जाल, you can see in the picture also children, so many webs are there, right? So spider can weave its own web. किस शेप का? व्हील लाइक इन स्ट्रक्चर, जिसपे इंसेक्ट्स आके क्या हो जाते हैं? चिपक जाते हैं। ओके, फंस जाते हैं। और एक बार अगर आप जाल में फंस गए तो आपका वहां से निकलना है बहुत ही मुश्किल, या तो फिर कहे नामुमकिन। Okay, so the spider weaves a web shaped like a wheel, insects get stuck in it. आपके सामने एक, एक स्पाइडर है, देख सकते हो कितना क्रीपी सा दिख रहा है। इसके पास है ये ताकत कि ये खुद का जाल कर सकता है बुन। All right.
Then this spider looks like an ant, it jumps at prey. अब ये देखो चिल्ड्रन, ये स्पाइडर, बहुत प्रकार के स्पाइडर हैं दुनिया में, ठीक है, कोई एक जैसा स्पाइडर नहीं जो आपके दीवार पे टंगा हुआ है मैम वो तो वैसा ही स्पाइडर है। नो, इससे पहले वाला स्पाइडर देखो कैसा था। इससे पहले वाला स्पाइडर लुक्स लाइक दिस। इसकी क्या खासियत होती है कि ये व्हील की तरह अपना जाल बना लेता है, ओके, चक्री की तरह, जिसपे उसका जो इंसेक्ट होता है वो फंस जाता है, ठीक है। दूसरा स्पाइडर जो हमने देखा वो कैसा है? दूसरा स्पाइडर देखो एंट की तरह दिख रहा है ना, it looks like an ant, isn't it? चींटियां देखी है ना आपने? देखो चिल्ड्रन, ये वाला जो आपका स्पाइडर है, it looks like an ant, okay, that is where the picture is given. You can see two eyes, legs, and it is definitely looking like an ant. This spider looks like an ant. It jumps at prey. Okay, ये अपने शिकार पे कूद के उसका हंट कर लेता है। जैसे ही उसने देखा कि उसका शिकार है, वो क्या करेगा, कूद के उसको अपने अंदर घुसा लेगा, मतलब अपने जाल के अंदर घुसा के उसको फंसा लेगा और फिर करेगा मजे, ओके, और उसको खाएगा आराम आराम से। तो it jumps and hunts its prey children. All right, now next, next क्या है? नेक्स्ट आपको कैसा स्पाइडर दिख रहा है? एक ब्लैक कलर का स्पाइडर है, ठीक है। अब ये एंट की तरह नहीं दिख रहा है। इस स्पाइडर की क्या खासियत है? This spider jumps at prey. So children, ये वाला जो स्पाइडर है ये भी जंप करके अपने प्रे को क्या कर लेता है, अपने जाल के अंदर फंसा लेता है। ये नहीं इंतजार करता कि तुम जब आओगे और फंसोगे और फिर मैं तुम्हें खाऊंगा, नो, नॉट लाइक दैट। जैसे ही देखता है कि उसका प्रे है उसके आमने सामने, तो वो जाता है, जंप करता है और अपने प्रे को अपने जाल में फंसा लेता है। So this is his kind of an hunting style children, ठीक है। So different spider have different hunting skills. तो ये वाले स्पाइडर की ये वाली हंटिंग स्किल है कि ही जम्प्स एट प्रे और फिर उसको अपने जाल में फंसा लेता है, ट्रैप कर लेता है। ऑल राइट, अब देखते हैं दूसरे स्पाइडर के बारे में। नाउ ये है एक स्पाइडर और उसके पास आपको दिख रहा है उसका बुना हुआ जाल भी है साथ में। Okay, now this spider tosses a net to catch prey. ये तो कुछ आगे ही निकले, ये अपने जाल को साथ में लाते हैं और जहां देखते हैं कि उनका शिकार है उसके आसपास, अपने जाल को शिकार की तरफ फेंक देते हैं, टॉस कर देते हैं, मतलब it throws the it throws its web on its prey, ताकि उनका जो शिकार है वो उसमें फंस जाए। तो ये वाले जो स्पाइडर हैं ये अपना जाल अपने साथ लाते हैं और फिर जहां देखते हैं कि उनका प्रे है वहां उसको फेंका और उसको फंसा लिया। एंड दैट इज वाई इसकी हंटिंग स्किल यही है children, that this spider tosses a net to catch prey. अपने नेट को फेंक के अपने प्रे को क्या कर लेते हैं, कैच कर लेते हैं। ओके, नाउ नेक्स्ट, नेक्स्ट है children again a black colour spider and what does it do?
This spider eats other spiders. So ये वाला जो स्पाइडर है ये दूसरे ही स्पाइडर को खा जाते हैं, मतलब ये अपने फेलो को खा लेते हैं, ये नहीं वेट करते इंसेक्ट्स का। तुम स्पाइडर हो, okay no problem, I will eat you. So ये वाला जो स्पाइडर है जो हमने पढ़ा था स्टार्टिंग में that there are some spiders who eat other spiders too, ये वो वाले स्पाइडर है भाई साहब। Okay, so some spiders they wait for their prey to come और उसके बाद उनको फंसाते हैं जाल में, फिर खाते हैं। Some just jump at the net and jump at their prey और उनको फंसा लेते हैं। कोई तो अपने नेट को साथ लेके जाते हैं और अपने शिकार को तरफ फेंक देते हैं। और कुछ जो स्पाइडर होते हैं जैसे कि ये, ये अपने ही भाई बहनों को खा जाते हैं, माने कि they eat other spiders. Okay, so there are different spiders in the world children and they have different different types of hunting skills. तो आज तक आपको नहीं मालूम होगा, आज तक आपको अपने घर के कोनों में ही एक स्पाइडर दिखा होगा अपने जाल के साथ, लेकिन चिल्ड्रन यकीन मानिए कि पूरे वर्ल्ड में बहुत सारे spiders हैं और सबके हैं अपने अलग-अलग हंटिंग स्किल्स। क्लियर है सबको? ऑल राइट। सो ये था हमारा Chapter Hiding Spiders, जिसमें हमने जाना spiders के बारे में, different different types of spiders के बारे में, उनकी बॉडी स्ट्रक्चर कैसी होती है और वो क्या खाते हैं और किस तरह से अपने प्रे का शिकार करते हैं। ऑल राइट, अब एक इन्फॉर्मेशन कि अगर आपको Magnet Brains के वीडियोस देखने होते हैं, जाना है गूगल क्रोम पे, लिखना है W W W dot magnet brains dot com. उसके बाद ये साइट खुलेगी जिस पे लिखा रहेगा India's number one hundred percent free online education platform. नीचे दिए रहेंगी classes. For example you are in class 2, click class 2, आपके सारे टीचर्स विद देयर सब्जेक्ट्स आपके सामने होंगे। नाउ फॉर एग्जाम्पल आपको पढ़ना है जीके, क्लिक वॉच नाउ, आपके सारे चैप्टर वाइज वीडियोज आपको दिख जाएंगे। अब आपको जो भी वीडियो देखना है click the button and the video will start. So ये था हमारा Chapter Hiding Spider. Next video में करेंगे इसी चैप्टर की एक्सरसाइज। तब तक के लिए Magnet Brains को लाइक फॉलो सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि Magnet Brains आता है kindergarten to grade 12 free videos and free education. Thank you.